Okay, alright, let's rock this video बोलो हर हर महादेव Alright guys, so welcome back to a new episode of SDR So, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे की easy way में glass painting कैसे बनाया जाती है और कितनी creative और कितनी crazy होगी ये glass printing आपको देखके मज़ा आएगा ये वीडियो So, इस चैनल को ज़रूर subscribe कर ले हैं ये बहुत लोग subscribe करके नहीं जाते हैं, सिर्फ देखके जाते हैं So, आगे बढ़ते हैं वीडियो में So, आज के वीडियो में हम करने वाले यहाँ पर है मेरे पास ये glass बहुत ही heavy है क्योंकि ये इतनी thick है glass और ये artwork मैंने बनाया है ये है अधितयोगी शिवा का statue ये जो artwork है ये मेरे दिल के बहुत ही करीब है क्योंकि मुझे ऐसा ही कुछ बनाना था और finally ये कुछ ready हो चुको और ये कुछ ऐसा लग रहा है और ये जो खुबसूरत जगह है उसके बारे में भी कुछ हम बताते हैं क्योंकि यार ये जो जगह है न वह बहुत ही खुबसूरत जगह है मुझे इस जगह पर पर परसनली जाकर विजट करना है मुझे ये जो statue में आज artwork बना है उसे witness करना है सामने है मतलब कि ये ही A4 size में है जो statue है वहाँ पर वह 112 फिट उचा statue है मतलब कि आप सोच भी ने सकते हैं इतना बड़ा statue है उस statue की खास बात क्या मालनों है कि पूरा नीचर के करीबे मतलब की background में अच्छे खुबसूरत से पहाडा सा ground या ground के बीच में ये statue स्तापी थे तो बहुत ही खुबसूरत नजर आता है उस जगे पर visit करना बहुत बनता ही है और उस जगे की थोड़ी बहुत सी feel लेने के लिए में ये artwork बनाया हूँ इस artwork को frame करेंगे हम मतलब ये जो edges है ना यहाँ पर एक देना प्लेल ब्लाक प्लड़ की frame होगी और फिर इसे हम यहाँ पर याफिक अलग जगे पर इसे लगाएंगे आज का वीडियो शुरू करते तो ये artwork में ने कैसे बनाया है आपको जानना होगा अभी हमें जाना पादेगा text वाले angle में और आपको बता चलेगा कि ये artwork में ने कैसे बनाया है आपको जाते हैं text वाले angle पर और आपको ग्लास का जो measurement है वो में आपको बता रहा हो कि measurement क्या होने वाला है यहाँ पर है मेरे पास ये measuring tape so height है 1 feet और width देखते है width है 8 cm okay so यहाँ पर हमने height का measurement लिया so अभी जो आगे का process है उसके लिए हमें लगेगा xerox sheet मतलब कि जो artwork है उसका हमें करने पाड़ेगा xerox तो यहाँ पर है मेरे पास जो artwork शिव जी का photo okay alright so इसे मैं रख देता हूँ अभी glass के पीछे so glass थोड़ा heavy है तो उटा में problem होता है so अच्छे से center देखिए और फिर उसके बाद उसके उपर glass रख लीजिए क्योंकि एक बाद glass रख दिया अच्छे से center में उसके बाद हमें base coat करना है तो यहाँ पर आ चुकी है drawing अच्छे तरह से center में तो मैं अभी use करूँगा acrylic color base coat करने के लिए सब कुछ ready हो चुक है palette है color है सब कुछ हो चुक है brush ready है तो अभी हम करेंगे इस पर base coat सो यहाँ पर मैं base coat start करूँगा border line से पर उससे पहले मैं cloth से साफ कर लेंगे क्योंकि class में कुछ भी dust होगा वह साफ हो जाएगा सो यहाँ मेरे पास यह white color का acrylic paint सो इसे मैं अभी paint करता हूँ तो मैं paint starting करूँगा edges से edges पर अच्छे तरह से हम paint layer add up करने मतलब यह एक layer हो जाएगा फिर उसके बाद 2 layer करीबन 3-4 layer के बाद आपको एक अच्छा base coat मिल जाएगा सो यहाँ पे layering वाला process हो चुका है almost complete okay all right so base coat हो चुका है complete और इसे मैंने करीबन 3-4 hours dry होने दे दिया और यह कुछ अभी ऐसा लग रहा है मतलब जो starting में आपको नज़र आ रहा तब process के strokes हो तो वो अभी बिलकुल नजर नहीं आ रहे अभी एकदम clean और neat लग रहा है तो अभी इसका काम है अभी इसका काम क्या है कि यहाँ पे ना थोड़ा में border lines बना लेता हो तो क्योंकि यह shoulder मुझे थोड़ा जादा चीए तो इसके लिए मैं यहाँ पे shoulder बढ़ा लेता हूँ यहाँ पे shoulder हो गया और यह piece इसे cutting में जाएगा तो इसके लिए मैं ऐसा lines बना लेता है कि मुझे यह piece cut करना तो यहाँ पे है मेरे पास scissor scissor से मैं जो है वो cut करूँगा सो इसे cut कर लेते है ओके और राइट सो cutting ला प्रोसस हो चुका है complete और यह कुछ आपके सामने cut out है यहाँ पे so अभी इसके cut out कीच दिया इस पूटू को क्योंकि हमें trace करना तो trace करने के लिए हमें cut करना पड़ेगा सो इसके लिए मैंने अच्छी तरह से cut out कर लिया सो यहाँ पे हम देखते कि हमेरा जो एजे से properly cut हुआ है कि नहीं कैसे चेक करना कि यह जो cut out है उसके drawing के उपर base coat के उपर रग देते हो चेक करते है तो cutting process अच्छी तरह से cleanly cut हो चेको और अच्छी से size में fit हो रहा है तो यहाँ पे मैंने अभी जो cut out है उसके उपर मैं करूंगा black pencil से scribble से कहाँ जाएगा कि जो black print है ना वह अपना जो drawing पे आ जाएगा tracing वाला effect जैसे कि मैं आपको बता आया था मेरे पुराने वीडियो कि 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 करते है और अपने जो base coat से रखके edges अच्छे से चेक करते हैं तो edges अच्छे से चेक हो चुका है तो अभी मैं यूज़ करूंगा यह छोटे छोटे से टेप और इससे स्टिक कर दूँगा क्यूंकि स्टिक करेंगे तो हिलेगा ने ट्रेसिंग करने के टाइम पर स्टिक हो चुका है तो अभी मैं यूज़ करूंगा यह ball pen, ball pen क्यूंकि मुझे markings करने पड़ेंगे और markings करूंगा तो पीछे highlight मतलब यह ट्रेस हो जाएगा फटा pressure apply कीज़े marking करने के टाइम पर अपना काम हो चुका है सो अभी इस paper को निकालते है दीरे से और देखते हैं कि कितना stress हुआ है अपना artwork ओके दीरे दीरे से निकाल यह ओके सो almost stress हो चुका है मतलब थोड़ा बहुत सा detailing वाला काम है वो तो होई जाएगा सो यह कुछ अभी ऐसा लग रहा है सो अभी इसे हम हम अभी आखर वाला process करते हैं अससे पहले हम थोड़ा बहुत जो भी डीटेलिंग बागी है वो complete करते हैं तो डीटेलिंग हो चुका है थोड़ा बहुत सा बागी ता complete कर लिया तो अभी हम करेंगे coloring वाला process तो यहाँ पर जो statue का color है वो तोड़ा stone वाला मलें मलें माला करें पाला आज करेंगे यह पाला मलें आज करणेर वहाला तोड़ा okay so coloring व्ला प्रोस्ट हो चुका है कंप्लेट so enjoy the b-rolls कि अप्लोग ने देख लिया फिर से देख लीजे क्यूंकि प्रोसेस हो जाने के बाद चुँ फिनिशिंग आउटपूट रहता है उसे देखने में बहुत ही मजा आता है यह हमारा आटफ़क रेडियो चुक है कि 99 परसंट रेडियो चुक है 1 परसंट पाकी 1 परसंट क्या है परसंट है फ्रेमिंग मतलब इसे फ्रेंग करने की बहुत ही जरूरा थे क्यूंकि एक लास है इसे कहां पर भी मैं रख नहीं सकता तो इसके लिए मैं इसे बॉडर से फ्रेम बनाऊंगा ब्लाक कलर और फिर यहां पर पिछे लगा दूँगा तो आपको यह वीडियो देख झाल